हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरी नमस्कार। आज मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ यह गर्मियों का साग, इसको चौलाई कहते हैं। मेरे पास तीन प्रकार की चौलाई का साग है। एक तो यह हरी हरी चौलाई और दूसरा लाल चौलाई, तीसरी देसी चौलाई जो आमतौर पर सभी जगह आपको देखने को मिल जाएगी। इस चौलाई के बीजों को मैंने मार्च फर्स्ट वीक में इनको मैंने बोया था और उसके बाद आज पहली बार मैं इसको कटिंग कर रही हूँ और पत्ते बिल्कुल स्वस्थ हैं, कोई कीड़े का, कोई सुंडी का, किसी का भी अभी इस पर प्रकोप नहीं हुआ है क्योंकि मैंने बीच बीच में इसमें राख का छिड़काव किया था। और चौलाई के कितने फ़ायदे हैं आप लोग अच्छे से जानते होंगे। एक तो यह हमारी आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, हड्डियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, आयरन इसमें भरपूर मात्रा में मिलता है। और दूसरा यह लाल चौलाई है, यह हमारे शरीर में अगर खून की कमी है तो उसको दूर करने में यह बहुत फ़ायदेमंद होता है, हमारे शरीर में खून की मात्रा बढ़ाता है और बहुत स्वादिष्ट इसका साग लगता है। आप इसको जितना काटेंगे तो यह उतना ही घना होता जाता है। और आप भी अपने गार्डन में, अपने गमलों में इसका साग ज़रूर शामिल करें। मैं तो हर साल इसके बीज बना लेती हूँ और अपने ही घर के बीजों से इसका साग बोती हूँ। और देखिए अभी भी कितना घना घना मेरा साग हो गया है। अभी मैं इसको जितना काटूँगी तो यह उतना ही घना होता जाएगा। और देखिए कितना ताज़ा ताज़ा यह साग अभी हो रहा है।